नमस्कार, मैं हूँ सचिन पाठक और आप देख रहे हैं RJNEWS BHARAT. रोशनी खुद ही मिटा देती है अंधेरे का वजूद, एक बार चिराग जलाकर तो देखिए। आइए बात करते हैं आज ऐसी ही एक शख्सियत से जो कि सपा से प्रबल दावेदार के रूप में है। शहर विधानसभा और कैंट विधानसभा से दोनों से सीट से दावेदारी है। ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है, अपनी सौम्यता और सभी का सम्मान करने वाले ऐसे डॉक्टर हैं, डॉक्टर अनीश बेग जी आज हमारे साथ में। आइए इनसे जानते हैं कि, आ, कि सर बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
Thank you, धन्यवाद आपके चैनल का।
जी सर, ये जानना चाहते हैं कि आपने जो Bareilly विधानसभा जो जानी जाती है या कैंट विधानसभा है, ये भाजपा का गढ़ कही जाती है, काफ़ी लंबे समय से भाजपा का कब्जा रहा है, तो सर इसी सीट को आपने विधानसभा हेतु क्यों चुना सर?
देखिए, ऐसा है, मैंने शहर विधानसभा और कैंट विधानसभा दोनों से समाजवादी पार्टी से आवेदन किया है और मुझे लगता है कि जैसे यहाँ पर लगातार भारतीय जनता पार्टी के विधायक रहे हैं और लगातार यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के एमपी भी रहे हैं बहुत सालों से, लेकिन इस शहर को क्या दिया? आज देखने वाला है इस कैंट को क्या दिया। अगर आप देखें, देने वाले कॉरपोरेट तो हो सकते हैं कि प्राइवेट या मेडिकल कॉलेज खुल गए, लेकिन इन्होंने क्या दिया शहर को? आज शहर की हालत देख लीजिए, आज शहर की हालत क्या है। आज शहर को गाँव में और शहर में डिवाइड कर दिया है इन्होंने। आज आप देख लो, अगर गाँव का एरिया देख लो, शहर का एरिया देख लो, तो सीवर लाइन भी नहीं पड़ी हुई सही से ढंग से। यहाँ पर है क्या, क्या दिया है इन्होंने, क्या डेवलपमेंट किया है इन्होंने? अगर कुछ भी दिया है अगर शहर को, तो समाजवादी पार्टी ने दिया है यहाँ पर। चाहे आप शामतगंज का पुल ले लीजिए, चाहे तीन सौ बेडेड हॉस्पिटल ले लीजिए, यहाँ पर तो सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। भारतीय जनता पार्टी ने आज तक कोई शहर को ज़्यादा कुछ नहीं दिया है, थोड़ा बहुत तो काम होते रहता है, लेकिन जो मिलना चाहिए Bareilly को वो नहीं मिला है। इसलिए मुझे लगता है, जो मैं महसूस कर रहा हूँ कि आज Bareilly शहर ने और Bareilly कैंट ने ये ठान लिया है वहाँ की जनता ने कि इस बार दो हज़ार बाईस में भारतीय जनता पार्टी को हराना है और समाजवादी पार्टी को जिताना है।
आ, सर जो क्या कहते हैं कि अगर आ, आप प्रबल दावेदार के रूप में जाने जा रहे हैं कि शहर विधानसभा और कैंट विधानसभा दोनों से ही जहां से भी पार्टी हाईकमान आपको टिकट प्रो, देती है, तो सर किन चुनावी मुद्दों के साथ आप जनता के बीच आना चाहेंगे?
बिल्कुल सही बात कही आपने। सबसे पहले तो देखो, मैं डॉक्टर हूँ एक, और मुझे लगता है कि जो हेल्थ का इशू है, सबसे ज़्यादा पैसा अगर कमाता है आदमी और जो खर्च होता है सबसे ज़्यादा पैसा, वो हेल्थ इश्यूज पे खर्च होता है। आदमी बीमारी में सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करता है अपना। तो हेल्थ फैसिलिटी ऐसी मिलना चाहिए यहाँ पर जो गरीब जनता है। अमीर आदमी तो हॉस्पिटल में इलाज करा लेता है, लेकिन गरीब बहुत मुश्किल में है। हमारे पास में बच्चे आते हैं, बच्चे कहते हैं डॉक्टर साहब छुट्टी कर दो, मरे या जिए, हमारे पास पैसा नहीं है इलाज करेंगे, बाकी में पैसा नहीं होता उसके पास में। कितना ही कम कर दो, ये भी कहो कि भाई खर्चे आ रहे हैं वो दे देना, कम से कम बचा लो बच्चे को, नहीं बचा पाते। ऐसी मरीजों को बचा लो, नहीं बचा पाते।
और तो हेल्थ फैसिलिटीज़ बहुत चरमराई हुई Bareilly की। यहाँ पर देख ली किसी वार्ड में एक ऐसा नहीं होगा। मेरे हिसाब से यहाँ पर हर वार्ड में, हर मोहल्ले में एक कम से कम यहाँ पर पीएचसी खुले या एक मोहल्ला क्लिनिक नाम से खुले जहाँ पर, और खुले तो वो क्लिनिक हॉस्पिटल मतलब गवर्नमेंट खुले और साथ में वहाँ पर एक डॉक्टर भी अपॉइंट हो कम से कम। जातों के जो लोगों लोकल बीमारी होती है छोटी छोटी बीमारी तो आदमी जाते हुए बड़े डॉक्टर के पास क्योंकि फ़ीस ज़्यादा होती है, बचता है, इसलिए कम से कम एक अच्छा इलाज वहाँ बेसिक लेवल पे मिल सके। अगर कोई सीरियस बच्चा होता है या सीरियस पेशेंट होता है और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आता है तो उसको कम से कम फ्री इलाज मिल सके कम से कम। देखिए आयुष्मान इन्होंने लागू किया, लेकिन कितने लोग ताकि हर गरीब आदमी को जब वो एडमिट हो तो उसका फ्री इलाज हो सके। नंबर एक हेल्थ का इशू। नंबर दो, यहाँ पर एजुकेशन का बहुत बड़ा इशू है। अगर देखा जाए आपको, जो अमीर आदमी है, अमीर बच्चे हैं कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा लेते हैं, गरीब आदमियों के लिए एकदम बहुत डिफरेंस है। एक आप पाँच परसेंट से लेके जाओ और हंड्रेड परसेंट पे, गरीब आदमी को पाँच परसेंट मिल रहा है तो अमीर आदमी को हंड्रेड परसेंट मिल रहा है। उस पाँच परसेंट को हम कम से कम seventy five percent, eighty five percent तो ले जाएँ। उस कम से कम सरकारी स्कूल में ऐसी सुविधाएँ हों जहाँ हमारे बड़े बच्चे इंग्लिश हिंदी स्कूल सब कॉन्वेंट की तरह पढ़ाई हो और कम से कम वो जब जाएँ हायर एजुकेशन में, जब वो प्रोफेशनल स्कूल्स में जाएँ, जब प्रोफेशनल कोर्सेज में जाएँ, तो उनको किसी चीज़ की दिक्कत नहीं होना हो। आज मैं देखता हूँ कि आप बच्चे पढ़ लेते हैं, इस कदर की एजुकेशन इस कदर वीक है कि सही से इंग्लिश नहीं बोल पाते, सही से वो इंग्लिश में कोई कोर्सेज हैं, जैसे आप मान लिया नीट का कोर्स है, मैं डॉक्टर को जानता हूँ नीट का कोर्स है, उसमें क्या है, नीट में जो कोर्स है किसका, एनसीईआरटी का, एनसीईआरटी इंग्लिश में है, तो सही से समझ नहीं पाते। तो इस शिक्षा का स्तर ऐसा हो जो कम से कम समान हो, तो शिक्षा को स्तर को बढ़ाने का काम करूँगा। नंबर तीन, Bareilly में जो तीसरी सबसे बड़ी समस्या देखी वो डेवलपमेंट की देखी है मैंने। डेवलपमेंट में ऐसा होना चाहिए हर बंदे को जो कम से कम निकलने में परेशानी ना हो। एक काम किया है यहाँ पर, पहले समाजवादी पार्टी ने एक पुल देने का काम किया स्वामीगंज, उससे बहुत बड़ी निजात मिली है, जो वरना दो दो घंटे तो स्वामीगंज में लग जाते थे हम लोगों को। तो मैं चाहूँगा कि यहाँ सड़कें चौड़ी हों, सड़कें चौड़ी हों और जो इलेक्ट्रिसिटी लाइन हो वो अंडरग्राउंड हो। अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी लाइन से ही इतना काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा हमारे शहर को, सड़कें चौड़ी हो जाएंगी उससे और रोड बने यहाँ पर बाकायदा, ऐसा कोऑर्डिनेशन हो विधायक का, एमपी का और कम से कम नगर निगम का, कि सब कोऑर्डिनेट करके सारी जितनी सड़कें हैं सारे गड्ढे पटे और सारी सड़कें बने, सड़कें चौड़ी हों और यहाँ पर किसी तरीके से आदमी को जाम से निजात मिले।
अ, सर एक बात और जानना चाहूँगा, जैसा महिला सशक्तिकरण का जो नारा दे रही है भाजपा, तो आपके लिए भी कुछ चुनावी एजेंडे में कुछ महिलाओं के लिए कुछ विशेष चीज़ है?
आप क्या सशक्तिकरण का नारा दे रही है, आप खुद बताओ कितना अत्याचार इस समाज, इस क्या नाम है, भारतीय जनता पार्टी में हुआ है आज।
आप हर आदमी, कोई हर आदमी वाकिफ़ है भारतीय जनता पार्टी के महिलाओं पर अत्याचार पे। एक सबसे बड़ा अत्याचार मैं बताता हूँ जो जो गवर्नमेंट ने अपना आप कराया है, मैं समझता हूँ। आप जाइए, आप हाथरस कांड ले लीजिए। आज एक वाल्मीकि मनीषा बहन थी हमारी, उसको किस तरीके से दरिंदों ने रेप किया उसके बाद में, उसके बाद में डेथ हो गई उसके बाद में, और डेथ हो गई, डेथ में भी यह है कि कम से कम उसके घर वालों में उसकी लाश दे, दे, देना सौंपना चाहिए था, उसको भी अवॉइड करके हिंदू मैथोलॉजी के ख़िलाफ़ रात के 12 बजे उसका दहन कर दिया गया। कितनी गलत बात है। ये महिला सशक्तिकरण करेंगे। सिंगर जो इनका विधायक है ना, उसने कितना महिलाओं पे अत्याचार किया। अब ये महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, अरे ये क्या करेंगे? हमारे माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा है कि वो ज़रूर महिलाओं को आगे लाना चाहते हैं और, ला, ला, और देखिए आप, मैंने इन्होंने क्या किया, समाजवादी महिला पेंशन थी उसको बंद कर दिया, तो क्या सशक्तिकरण करेंगे? सशक्तिकरण हमने किया है, जो हमने किया था वो बंद कर दिया उन्होंने, जो प्लान था, जो पेंशन दे रही थी महिलाओं को, वो उन्होंने बंद कर दिया। तो हम करेंगे, बिल्कुल करेंगे, हंड्रेड परसेंट करेंगे।
सर एक और आखिरी सवाल मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हमारी शुभकामनाएं हैं कि आपको टिकट मिले और आप विजयी होकर आएँ, एक भावी विधायक के रूप में हमसे मिलें। तो सर जब विधायक बनकर आएंगे तो सबसे पहला काम आपका क्या रहेगा सर?
सबसे पहले मैं, मैंने आपको पहले ही प्रायोरिटी गिना दी है मैंने आपकी। सबसे पहले मैं शहर को मैं जानता हूँ जिस हिसाब से, मैं यहाँ पर 2011 से राजनीति कर रहा हूँ शहर में, तो मैं आपके जो चैनल है RJNEWS BHARat, उसके माध्यम से एक बताना चाहता हूँ। मैं आऊँगा और मैं बाकी में मुझे बहुत तरस आता है गरीबों पे, जो मैंने मेरे एजेंडे में है, जैसे हेल्थ दूंगा, हेल्थ देने की कोशिश करूँगा, अच्छी अच्छा एजुकेशन देने की कोशिश करूँगा, उस पर कार्य करूँगा, अच्छा विकास हो, डेवलपमेंट हो बरेली, वही मेरे मुद्दे हैं। और एक मुद्दा और भी मेरे जो दिमाग में रहता है बरेली वासियों के लिए करूँगा कि कम से कम मैं अपने बरेली का ऐसा माहौल बनाने की कोशिश करूँगा जो हमारा गंगा जमुना की तहज़ीब है, जो हमारे बरेली वासी जाने जाते हैं हमेशा से, जो कुछ दिनों से नफ़रत फैलाई जा रही है, उस नफ़रत को मिटाने का काम करूँगा। और मैं चाहूँगा कि हमारे पूरे बरेली में जो हमारे हिंदू भाई हैं, जो हमारे मुस्लिम भाई हैं, जो हमारे सिख भाई हैं, जो हमारे ईसाई भाई हैं, वो सब एक हमारे हिंदुस्तान की गुलदस्ते की तरह हैं। वो एक मोहब्बत से रहें, एक प्यार से रहें, एक दूसरे का त्यौहार मनाएं और ख़ुश रहें। वो खुशी देने की कोशिश करूँगा मैं।
चलिए सर, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको कि हम चाहते हैं कि आपको भावी टिकट मिले और आप भारी मतों से विजयी होकर एक विधायक के रूप में हम दोबारा से आपका इंटरव्यू करने आए। मैं Bareilly से सचिन Pathak अपने सहयोगी अशप्रीत सिंह के साथ।
Thank you, thank you so much.
भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष बृज बहादुर पाठक ने होटल में आयोजित।